दोस्तों, अगर आप डी डी फ्री का अभी तक फ्री वाला MPEG two setup box use कर रहे थे और आपने दोस्तों डी डी फ्री का फ्री वाला MPEG four H D setup box purchase किया हुआ है और आप दोस्तों उसे ऑटो स्कैन करना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों आपसे ऑटो स्कैन करते नहीं बन रहा है, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। तो दोस्तों मार्केट में जितने भी आजकल फ्री वाले एमपेग फोर सेटअप बॉक्स आते हैं उस पर दोस्तों जो मेनू जो फीचर है वो आपको सेम इस प्रकार से देखने को मिलेगा, जैसे दोस्तों आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और अगर दोस्तों आपका कंपनी एच टी सी है, मेलवान है, तो उसका जो फीचर है आपको कुछ अलग देखने को मिल सकता है, लेकिन दोस्तों जो ऑटो स्कैन का प्रोसेस है लगभग सेम वही होता है। तो हमें दोस्तों हमारे फ्री वाले एमपेग फोर सेटअप बॉक्स को ऑटो स्कैन करने के लिए क्या करना होता है, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आप चैनल को डिलीट करना चाहते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आप जो पुराने चैनल है उसे डिलीट कर लीजिएगा। तो चैनल को डिलीट करने के लिए आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों आपको चैनल डिलीट करने के लिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा चैनल एडिट का। तो दोस्तों आपको चैनल एडिट में जाकर यहाँ देख सकते हैं कि नीचे आपको डिलीट ऑल का ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले आपको रिमोट का मेनू बटन प्रेस करना है। इसके बाद आपको ओके के दाएं या बाएं दोस्तों बटन आपको प्रेस करके और जाना होगा चैनल एडिट वाले ऑप्शन पर, दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं। इसके बाद हम दोस्तों चैनल जो है पूरा डिलीट कर लेते हैं, तो हमें जाना होगा डिलीट ऑल पर। इसके बाद दोस्तों आपको रिमोट का ओके बटन प्रेस करना है। अब आपको ओके बटन एक बार फिर से प्रेस कर देना है। इससे दोस्तों हमारे जितने भी चैनल हैं वह पूरे डिलीट हो चुके हैं। अब हमें ऑटो स्कैन करने के लिए क्या करना होगा, तो हमें दोस्तों ऑटो स्कैन करने के लिए जाना होगा इंस्टॉलेशन में। जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं आपको इस प्रकार से इंस्टॉलेशन का ऑप्शन मिलेगा। और अब दोस्तों आपको ऑटो स्कैन करने के लिए क्या करना होगा कि आपको जाना होगा सैटेलाइट लिस्ट में। अब इसके बाद दोस्तों आपको बहुत सारे सैटेलाइट मिलेंगे, तो आपको ऑटो स्कैन करने के लिए देख सकते हैं दोस्तों आपको एक नंबर से नीचे की तरफ आपको क्यू बैंड का देख सकते हैं दोस्तों तीसरे नंबर पर इंसेट three C four C R Q, उसके नीचे दोस्तों आप देख सकते हैं ए बी एस टू, उसके नीचे देख सकते हैं A B S two Q. तो दोस्तों आप क्यू बैंड का इस पर दोस्तों आपका सी बैंड और क्यू बैंड दोनों का सेटेलाइट आपका दिया गया है, तो आप क्यू बैंड का कोई भी एक सेटेलाइट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस पर बहुत सारे सेटेलाइट हैं। मैं दोस्तों इस पर कोई भी एक सेटेलाइट सेलेक्ट कर लेता हूं क्यू बैंड का। तो दोस्तों मैं सेलेक्ट कर लेता हूं ए बी एस टू क्यू। अगर दोस्तों आपके सेटअप बॉक्स पर सेटेलाइट का नेम कुछ अलग है, लेकिन दोस्तों उस पर आपका क्यू लिखा हुआ है, तो आप क्यू वाला जो सेटेलाइट नेम है इसी को दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों आपको उसे सेलेक्ट कर लेना है। आपको रिमोट का ओके बटन प्रेस कर देना है। अब देखेंगे दोस्तों आपकी उस पर आपका टिक मार्क लग जाएगा, जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं। अब दोस्तों आपको उसी में क्या करना होगा कि आपको अपने रिमोट का दोस्तों जो ब्लू बटन होता है, नीला बटन होता है, उसे आपको प्रेस करना होगा। इस प्रकार से दोस्तों आपको इंटरफेस दिखाई देगा। अब सबसे ऊपर आपको मिलेगा मोड का ऑप्शन, तो दोस्तों यह प्रेजेंट रहेगा। अगर आप दोस्तों प्रेजेंट में करके ऑटो स्कैन करेंगे तो आपको पूरे चैनल रिसीव नहीं होंगे, इसलिए आपको इसे आपको चेंज करना होगा। तो आप दोस्तों रिमोट से ओके के दाएं वाला बटन दबाएंगे तो इसका ऑप्शन दोस्तों आपका चेंज हो जाएगा और चेंज करके आपको यहाँ ब्लाइंड कर देना है। इसके बाद अगर दोस्तों आपको जो फ्री वाले चैनल हैं और स्क्रैम्बल चैनल है, पैसे वाले दोस्तों जो पैड चैनल होते हैं वह भी आपके MPEG-4 सेटअप बॉक्स में ऑटो स्कैन हो जाते हैं। अगर दोस्तों आपको पूरा कंप्लीट ऑटो स्कैन करना है तो आपको दोस्तों यहाँ नो कर देना है। अगर आप केवल फ्री टू एयर चैनल दोस्तों रिसीव करना चाहते हैं तो आप यहाँ यस कर दीजिए। मैं दोस्तों यहाँ नो कर देता हूँ। और साथ साथ दोस्तों आप अगर टीवी चैनल स्कैन करना चाहते हैं तो दोस्तों आप यहाँ टीवी कर दीजिए। अगर दोस्तों आप यहाँ रेडियो टीवी दोनों करना चाहते हैं तो दोस्तों आप यहाँ जो है आल का ऑप्शन सेलेक्ट कर दीजिए। इसके बाद आपको नीचे आ जाना है सर्च वाले ऑप्शन पर। इसके बाद दोस्तों आपको रिमोट का ओके बटन प्रेस कर देना है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि सबसे नीचे आपको प्रोग्रेस दिखाई दे रहा है। और अब दोस्तों आपको यहाँ से जीरो से लेकर आपका हंड्रेड परसेंट तक सेटअप बॉक्स आपका ऑटो स्कैन होगा। तो आपको दोस्तों हंड्रेड परसेंट का वेट करना है। और दोस्तों मैं वीडियो को स्किप करके और हंड्रेड परसेंट होने तक का वेट कर लेता हूँ, नहीं दोस्तों वीडियो जो है हमारा ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमें छः सौ छिहत्तर टीवी चैनल दोस्तों रिसीव हुए हैं। अब आपको क्या करना है, तो आपको रिमोट का ओके बटन प्रेस करके और चैनल को सेव कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको रिमोट का एग्जिट बटन दबा देना है। अब आप दोस्तों देख सकते हैं ये सभी आपके सन टीवी के चैनल हैं और कुछ दोस्तों इस पर सन टीवी के अलावा आपके डिश टीवी चैनल भी स्कैन हुए हैं फ्री डिश के अलावा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से आपको जितने भी चैनल हैं आपके फ्री डिश के दोस्तों आपको रिसीव हो जाएंगे। और साथ साथ दोस्तों आपको जो पैड DTH जैसे दोस्तों डिश टीवी है, साथ साथ दोस्तों सन टीवी है जिसका सिग्नल जो है फ्री डिश के आजू बाजू से है, तो दोस्तों आपको उसके चैनल के सिग्नल भी आपको मिल जाएंगे। दोस्तों इस प्रकार से आप कंप्लीट दोस्तों इस प्रोसेस को करने के बाद आप अपने फ्री वाले MPEG-4 सेटअप बॉक्स को ऑटो स्कैन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको MPEG-4 सेटअप बॉक्स पर चैनल को मूव कैसे करना है, आप चैनल को अपने मन मुताबिक एक नंबर से कैसे सेट करना है, तो दोस्तों मैं आपको आने वाली वीडियो पर बताऊंगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक का बटन प्रेस जरूर कर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।